वेल्कम तो था हर्ष लर्णिंग वीडियो पोस्ट हो दिया थे दोनों चैनल में आप सब का स्वागत है तो एक बड़ा मुमेंटम हमें एक्सपेक्ट है मार्केट में ठीक है वो बड़ा मुमेंटम कहां से होगा हम यहां पर एक्सपेक्ट करें यहांपर कहीं पर ओपनिंग करें और यह 500 को भी ब्रेक करें पांत सो के नीचे चार चार अपर ब्रेक करें तो अब यहांपर उसके बड़ा मुमेंटम हमें यहां से देखने को मिलने वाले हैं तो में यहाँ पर अभी पुझाना मार्केट में एक ही direction है हमारे पास की कि देखो मार्केट यहाँ पर closing भी बहुत बढ़ी आए एक कल जो closing आई थी वह 43,000 के अबाव में आई थी और आज जो closing आई यह वह 42,800 के nearest आ यह तो कल market gap down अगर opening करता इस zone के बीच में तो हम यहाँ पर 700 के नीचे selling के लिए जा सकते और selling है वो बहुत ही ज्यादा और speed से selling आ सकते है target हमारे 42,500 तक के जो यह low लगा हुआ इस zone के आसपास का इस zone के आसपास यानि 480 से 500 के बीच में यहाँ पर हमारा target मिल सकता है और next downside के लिए हम यहाँ पर prepare रहेंगे downside momentum जो यह low लगा हुआ है यानि कि जो हमारे यहाँ पर buy selling जो एकदम से sellers इसे नीचे लिगा है तो इसके बाद वापस से जो buying लिगा है तो यानि कि जो 400 वाला level है वो ज्यादा इंपोर्टन रहेगा हमारे लिए क्योंकि यहीं से ही market ने एक reversal लेना start किया था यहीं से ही market ने reversal लिया और यहां से market ने करीबन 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 1600 points का momentum market ने दिखाया है करीबन 1600 points के आज-पास का momentum market ने दिखाया है तो हम लिए कल जो important ज्यादा important रहेगा 42,400 वाला level ज्यादा से ज्यादा important रहेगा ठीक है तो market में उपर के और बारत करते हैं अगर उपर के और निकलता है market तो मैं यहाँ पर कोई भी trade नहीं करने वाला quantity एकदम small रहेगी अगर उपर निकलता है तो first यहाँ पर देखिए मेरा जो उपर निकलेगा कुछ अच्छा यहाँ पर कुछ candles ऐसी मिल जाती है तभी buying के बारे में सोचेंगे वरना मैं कोई भी call side पर मैं ज्यादा prefer नहीं करने वाला call side पर मैं ज्यादा momentum expect नहीं कर रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ डाउन side की और ही ज्यादा momentum मैं expect कर रहा हूँ अगर market यहाँ पर कल हमारे against open होता है और वापस से 43,000 के nearest कहीं पर open करता है तो हम यहाँ पर clearly wait करेंगे 120 के अब बाव पर 120 जैसे निकलता है तो यहाँ पर छोटी सी quantity के साथ हम buying के लिए जा सकते और वापस से target हमारा 80 point का ही रहेगा और उसके उपर 100 point का target यानि की 300 and then ऊपर जो आज का day high था वहीं पर हमारा एक और target यहाँ पर placed हो सकता और यह वाला target यानि की 360 के आसपास इसको भी मैं नीचे ले लेता हूँ यह ज्यादा important हो जाएगा अभी ठीक है तो यहाँ तक हमारे target हमारे लिए निकल के आ सकते है और उसके ऊपर जो target हमारे बनेंगे यह zone ब बुक करना पड़े गया अगर वापस से 400 के अबाव निकलना start करता है market तो हम यहाँ पर entry करेंगे और 160 point का एक one way momentum मैं यहाँ पर clearly wait करूँगा 400 का अगर market one way उपर आता है तो यह मेरा expiry momentum में मेरे trade है market के according मैं अपने चार्ट से वो change करता रहता हूँ और मैं चार्ट है वो अपने premium ग्रूप पे और free telegram चैनल पे दोनों में पोस्ट करता रहता हूँ तो आप लोग जाके मेरे चैनल को जल्दी से join कर लिजेगा दोनों के link मैंने description पे दिये गया है ठीक है जल्दी से join कीजेग तो नो चैनल के link आपको description मिले होंगे ठीक है और video अच्छा लगा तो like share and subscribe कीजेगा market थोड़ा risky है quantity थोड़ा low रखके चलिएगा expiry है expiry के दिन अब सबको पता है zero to hero भी मिलता है but zero to hero momentum के लिए आपको wait करना पड़ेगा fast momentum में ही हमें zero to hero मिलेंगे thank you so much guys for the watching this video अच्छा ल है बड़े momentum expect है कल बड़े ही momentum ठीक है bye bye take care और मिलता है कल live stream पे भी आईएगा live stream पे भी मिलेंगे thank you so much guys bye bye take care bye